नमस्ते दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके YouTube channel Nifty and stock predictions में। दोस्तों तीन स्टॉक्स हमें वापस अच्छे स्विंग ब्रेकआउट के लिए दिख रहे हैं और तीनों स्टॉक्स में बहुत ही अच्छा वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकआउट मिल चुका है। वो तीनों स्टॉक्स हम वन बाय वन एनालिसिस करने वाले हैं और उसमें कितना टारगेट बन के आएगा, एसएल और एंट्री पॉइंट डेफिनेटली यहाँ पे डिस्कस किया जाएगा। दोस्तों पहला जो स्टॉक है capital trust लिमिटेड है, फाइनेंस सेक्टर का एक स्टॉक है। हाल ही में इसने देखा रहेगा आपने तो एक हफ्ते के अंदर इसने 24% रिटर्न दिया है। तो यहाँ पे क्या पैटर्न बन के आ रहा है वो देखेंगे, उसके बाद यहाँ पे टारगेट कितना बन के आया है। दोस्तों यहाँ पे मंथली पैटर्न में आपको दिखाना चाहूँगा। तो यहाँ पे देखिए इसने एक डबल बॉटम बना दिया है मंथली पैटर्न पे, या मंथली पैटर्न पे डबल पैटर्न बनते हुए दिख रहा है, डबल बॉटम बनते हुए दिख रहा है। और डबल बॉटम जब दोस्तों बनता है तो डेफिनेटली बहुत अच्छा काम करता है और जैसे ही ब्रेकआउट होता है तो ऊपर के साइड बहुत अच्छे टारगेट्स निकल के आ सकते हैं। लेकिन हमें कितना परसेंट प्रॉफिट रखना है ये देखोगे तो आप 560 के लेवल से गिरते हुए लगभग इसने 53 का लो बार दो बार मारा है और वहीं से सपोर्ट लेके ऊपर जा रहा है। इसमें एक और एक हिडन चीज़ हमें मिली, इसलिए सोच रहा था कि डेफिनेटली आपके साथ ये शेयर किया जाए। दोस्तों यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे जाएंगे, यहाँ पे देखेंगे तो एक हायर हाई पैटर्न बनाते हुए ऊपर जा रहा है। ओके, यहाँ पे देखिए इसका जो अभी मैं जो एनालिसिस करके रखा हूँ वो आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए दोस्तों पिछले कुछ लगभग 7-8 महीने से एक ही चैनल के अंदर काम कर रहा था। आपके सामने एनालिसिस है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप। तो इस स्टॉक ने क्या किया है, एक चैनल का फाइनली आज ब्रेकआउट दे दिया है। ओके, बहुत बड़ा ब्रेकआउट, बहुत बड़े वॉल्यूम्स के साथ। ओके, तो यहाँ पे इमीडिएट एक रेजिस्टेंस है, लेकिन ये रेजिस्टेंस उतना काम करना चाहिए क्या, फिलहाल तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन मुझे लग रहा है कि अगर इस स्टॉक को ऊपर जाना है तो डेफिनेटली ये जाएगा 240 220 तक जाएगा। ओके, और यहाँ पर आप देखोगे तो लगभग एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, ये वीकली टाइम फ्रेम है दोस्तों, और छठी बार ये वापस वही रेजिस्टेंस के लेवल के पास जा रहा है। तो डेफिनेटली यहाँ पे कुछ तो एक डेफिनेटली बड़े बायर्स की एंट्री हो रही है। वॉल्यूम देखिए, बीच बीच में वीकली वॉल्यूम देखिए, और ये जो रेड के वॉल्यूम से बहुत ही कम है और रिटेलर का वॉल्यूम है दोस्तों। तो मैं डेफिनेटली आपको बताना चाहूँगा, आपको इस स्टॉक में एंट्री लेना है तो आपको किस लेवल पे लेना है वो बताता हूँ। पहले यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे देखोगे आप तो मेरा एसएल यहाँ पे 106 का बैठ रहा है। तो यहाँ पे अगर आप एंट्री लेते हो तो थोड़ा पुल बैक का वेट कीजिए, 130 के अगर आपको आसपास मिलता है तो डेफिनेटली वहाँ पे आप एंट्री ले सकते हो, क्योंकि हमें छोटा एसएल करना है दोस्तों। यहाँ से 15% का एसएल डेफिनेटली बन बन रहा है 15, यस 15% का 110 के पास हमारा SL बन जाएगा फिर, और टारगेट हमारा कम से कम 220 के आसपास रहेगा, मतलब 60% यहाँ से टारगेट रहेगा। तो यहाँ पे डेफिनेटली मैं आपको एक SL का लाइन ड्रॉ करके देता हूँ, यही मेरा SL रहेगा दोस्तों। स्ट्रिक्टली SL follow करना है। अगर आप थोड़ा भी मार्केट्स के अप डाउन्स की वजह से अपनी साइकोलॉजी के ऊपर हावी हो जाते हो तो डेफिनेटली वहाँ पे आप पैनिक क्रिएट कर सकते हो और वहाँ से पोजीशन एग्जिट करने का सोच सकते हो। लेकिन हमें सिर्फ SL के साथ और टारगेट के साथ बने रहना है। तो मैंने डेफिनेटली 200 के आसपास टारगेट बोला है। एंट्री पॉइंट हमारा 132 या 134 के आसपास मिल जाता है तो अच्छा है, और SL हमारा 110 के आसपास रहेगा। दोस्तों यहाँ पे स्टॉक अच्छा है डेफिनेटली। यहाँ पे RSI देखिए 73 डेली, वीकली पे आप देखोगे तो लगभग 70 क्रॉस कर चुका है और मंथली भी अबव 60 है। तो तीनों डेली, मंथली, वीकली तीनों भी पॉजिटिव है। SL 110। दोस्तों दूसरा स्टॉक जो हम बताने जा रहे हैं, दूसरा स्टॉक है हमारा Elgi rubber company, Elgi rubber component limited करके, कोऑपरेटिव लिमिटेड करके। तो यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे मैं आपको लेके जाना चाहता हूँ। यहाँ पे मुझे क्या दिख रहा है, यहाँ पे मुझे पहली बात तो यहाँ पे आपको दिखाना चाहता हूँ, ये वीकली पैटर्न जो था एक कप हैंडल पैटर्न था, इसको ब्रेकआउट किया, वापस रिटेस्ट किया, वापस जो कप बना था उसको भी इसने ब्रेकआउट किया, रिटेस्ट किया और ये ऑल टाइम हाई को ब्रेक करते हुए जा रहा है। तो यहाँ पे मेरा SL definitely दोस्तों 55 के 56 के आसपास SL बन रहा है और हमारा एंट्री पॉइंट जो बनेगा दोस्तों तो लगभग 63 के पास अगर आपको मिल गया है तो डेफिनेटली यहाँ पे एंट्री बना सकते हो। और टारगेट आपका लगभग यहाँ पे जो बन के आ रहा है 100 के आसपास बन के आ रहा है। तो टारगेट के लिए आपको वेट करना है विथ SL, proper follow करना है दोस्तों रूल्स को। यहाँ पे 12% का SL है, 60% का टारगेट है। तो Elgi rubber कोऑपरेटिव लिमिटेड के बहुत ही अच्छा स्टॉक दिख रहा है फिलहाल, टेक्निकली स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, फंडामेंटली मैंने इसका कुछ भी नहीं देखा है। ओके, और थर्ड स्टॉक है दोस्तों जो सबको पता रहेगा, indiabulls housing finance limited करके। तो डेफिनेटली यहाँ पे अगर आपको इस स्टॉक में एंट्री लेना है तो आपको एक बहुत ही अच्छा पैटर्न का यहाँ पे ब्रेकआउट देख सकते हो आप। यहाँ पे ब्रेकआउट देख सकते हो, एक बार, दो बार, तीन बार, लगभग चार बार, पांच बार इसने टेस्ट किया है वीकली टाइम फ्रेम पे। और यहाँ पे इसने ऑलमोस्ट 7 8 10 यहाँ पे कब से ये टाइम स्पेंड कर रहा है, दिसंबर से, और 3 महीने से यहाँ पे टाइम स्पेंड कर रहा है। मुझे फाइनली अभी लग रहा है कि स्टॉक में एंट्री लेना चाहिए। मेरा जो एंट्री रहेगा दोस्तों इसी लेवल के आसपास अगर मुझे एंट्री मिल जाता है, लेवल जो मेरा है अगर मुझे एंट्री मिल जाता है 197 के आसपास तो डेफिनेटली मैं एंट्री लूँगा। और यहाँ पे मेरा एसएल होगा 170 का, स्ट्रिक्टली एसएल में फॉलो करूँगा 170 का, टारगेट कम से कम 280 तक जाना चाहिए। तो दोस्तों अगर इस स्टॉक में अगर आपको एंट्री लेना है तो बहुत ही अच्छा प्राइस एक्शन भी दिख रहा है और RSI भी देख लेते हैं, 65 है वीकली, डेली आप देखोगे तो वो 60 है और मंथली देखोगे तो 58 है। तो डेफिनेटली मंथली भी क्रॉस करने के रडार पे अभी इस तीनों स्टॉक अपने वॉच लिस्ट में रखिए दोस्तों। और यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा पैटर्न दिख रहा है, इंडिकेटर भी पॉजिटिव है, तो डेफिनेटली अगर आपको इस स्टॉक्स में एंट्री लेना है तो डेफिनेटली आपके वॉच लिस्ट में ऐड करके रखिए और एज वेल एज अपना जो कोई फाइनेंशियल एडवाइज़र रहेगा उसका एडवाइस लेके स्टॉक में एंट्री कीजिए। तीनों में से दो स्टॉक्स तो डेफिनेटली आपको अच्छा प्रॉफिट देंगे या तीनों भी अच्छा प्रॉफिट दे सकते हैं। दोस्तों 20% 15-20% अगर आप टारगेट रखते हो तो डेफिनेटली मिलना ही चाहिए, और ज़्यादा टारगेट रखोगे तो डेफिनेटली उसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी स्टॉक वन वे ऊपर नहीं जाएगा। एक थोड़ा अप देगा फिर एक डिप देगा, वापस अप डिप, मार्केट का स्ट्रक्चर ही वैसा है दोस्तों। तो अगर आप 5-6 महीने या एक साल के लिए वेट कर सकते हो तो बड़े टारगेट्स के लिए वेट कीजिए। अगर 10 to 20% चाहिए तो definitely with in a month भी आपको आ सकता है। दोस्तों मैंने जियो फाइनेंस का कल आपको स्टॉक दिया था, जियो फाइनेंस का आपको पता रहेगा, मैंने कल वीडियो बनाया था, जिन्होंने इसके ऊपर डेफिनेटली वीडियो देखा रहेगा। कल हमने बोला था कि अगर 290 के आसपास मिलता है तो लेना चाहिए, लेकिन दोस्तों यहाँ पे आज 300 के पास, 304 के आसपास ही ओपन हुआ और लगभग 348 का हाई मारा दोस्तों, 15% का एक ही दिन में रिटर्न दे दिया। तो दोस्तों यहाँ पे आपको इस स्टॉक पे वापस नज़र रखनी है, 310 320 के पास आता है दोस्तों। ये देखिए, ये पिछले 4 ट्रेडिंग सेशन से देखोगे आप तो यहाँ से कम से कम ये वन वे ही ऊपर जा रहा है, और कोई भी ट्रेडिंग सेशन अगर आप देखोगे तो एक डिप नहीं दिख रहा है इसमें। तो डेफिनेटली एक डिप का वेट करेंगे, यहाँ पे कुछ ना कुछ पैटर्न बनेगा, लगभग ये 310 के आसपास या 300 के पास वापस आना चाहिए मुझे लग रहा है। तो अगर आपके पास पेशेंस रहेगा तो वेट कीजिए, यहाँ पे एक हेल्दी करेक्शन होने दीजिए, डेफिनेटली यहाँ पे एक एंट्री पॉइंट बनेगा और वहाँ से वापस स्टॉक 400 और 500 के तरफ भी जा सकता है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने तीनों स्टॉक्स का एनालिसिस आपके सामने किया है। तीनों स्टॉक्स में अगर आपको एंट्री लेना रहेगा तो डेफिनेटली ले रह सकते हैं और रिस्क रिवार्ड फॉलो करके। अगर वीडियो अच्छा लगा रहे तो दोस्तों ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you for watching.